हेलो गाईज बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल केजूल गेमिंग में ज़ो आज एक नए इवेंट है हमारा वेपन हंट इवेंट और इसमें आपको कैसे अपना पर्मनेंट स्कार मिलेगी पर्मनेंट रिट मिलेगे वेपन का सब बताएंगे आपको और scar case में काफी गहना है तो एक बार पहले आपको सारी detail बता देता है उसके बाद पूरी बात करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे यहाँ पर how to play वाले option में और इसमें आपको समझ में नहीं है का क्या करना है तो आपको बता देता हूँ इसमें आपको एक dice roll करने के लिए यहाँ पे 30 gems खर्च करने होंगे ठीक है 30 gems आपको खर्च करने होंगे और 5 dice roll करने के लिए 135 diamond आपको यहाँ पे खर्च करने होंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 करते करते तो आपको यहाँ पे permanent crate मिल जाएगा gun का, मतलब कोई भी एक gun आपको इसमें मिल जाएगी, अब वो gun कौन सी है यह आपको पता करना पड़ेगा इसमें देख के ठीक है, redeem करने के लिए यहाँ पे option आएगा, तो इसमें आपको diamond खाने के लिए यह event भी यह event भी आया, sorry, diamond खाने के लिए और इसमें भी आपको diamond waste करना ही करना पड़ेगा क्योंकि आपका अगर 6 से जादा number आया जैसे कि आपको यहाँ 3 पे रुख गया और फिर 3 से direct 5 आगया तो आपको फिर से घूम के पुरा पीछे तक आजाएगा और फिर यहाँ तक आजाएगा बन पटिक है, तो ऐसे यह event चलने वाला है और आपको dice ही दिया हुआ यहाँ पे roll करने के लिए diamond लगेगा जितना crate आएगा वो आप ले सकते हो redeem कर सकते हो, crate में काफी चीज़े आपको guns की सारी skin permanent मिल जाएंगी हर gun की skin permanent है, वो कौन सी skin है वो एर crate में ही पता लग पाएगा ठीक है, बाकि अगर यहाँ देखा जाए तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है जहाँ पे दिया हो, कि आपको यह gun की skin मिल रही है तो वो आपको यह देखना पड़ेगा, अगर आपको crate मिलता है, तो जहाँ तक मुझे पता है इसमें सारी gun की skin permanent है और weapon hint इवेंट का नाम है तो of course permanent ही होगी इतना diamond card skin के बाद coin temporary लेना चाहेगा है, ठीक है तो यह आपको permanent मिल जाएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो गाईज लाइक मार देना, कंजूसी मत करना सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं हो चैनल पे टेक क्यार, बाए बाए, सी यो नेक्स वीडियो